हाय फ्रेंड्स हाय फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? I hope सब आप लोग अच्छे होंगे। अभी मैं बज रहा है करीब एक बजने को जा रहा है तो <clears throat> आप लोग के साथ थोड़ा सा बातचीत करते हैं। मौसम जो है जैसे बरसात का होता है वैसे ही है। अभी थोड़ा सा बारिश हो गया, एक बस मतलब थोड़ा तेज ही हुआ था, अभी बंद हो गया। तो बात करना चाह रहे थे कि जो हम इंसान हैं, सबका एक इंडिविजुअल, हम लोग सबका इंडिविजुअल कैरेक्टर है, क्योंकि हम सब अलग हैं। मैं मैं हूँ, आप आप है, वो वो है, वो वो है, ठीक है। तो उसी अनुसार सबका जो है एक बेसिक नेचर होता है। वो नेचर उसी इंडिविजुअल का अपना नेचर होता है जो हर किसी से मैच नहीं होता। ये नेचर डिपेंड करता है उनका जो जोडियक साइन है, जोडियक नंबर है, उससे। मैं अपने बारे में बताऊंगी पहले आज, उसके बाद आप लोग यदि अपने बारे में भी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके अपना डेट ऑफ बर्थ का सिर्फ डेट बताइए, बता दीजिएगा, तो मैं आपका भी <clears throat> nature के बारे में बताने से क्या होता है ना कि आपको लोगों को आइडेंटिफाई करने में आसान हो जाता है। आप किसी के ट्रैप में नहीं आते हो। जो सामने वाला है, आप बोलो कि हमें कैसे पता चलेगा सामने वाला का क्या है। सामने वाला जब आपसे बात करेगा तब आप उसके नेचर से वाकिफ हो जाओगे, क्योंकि आपने उस नंबर को पढ़ लिए हुए हो, उसका ज्ञान है। तो अभी उसको आगे नहीं बढ़ाते हैं। अभी मैं सिर्फ मैं अपना मूलांक नंबर के नेचर के बारे में बताऊंगी। मेरा मूलांक नंबर दो है, क्योंकि मेरा डेट ऑफ बर्थ जो है, डेट जो है वो ट्वेंटी नाइन है। Twenty nine means two plus nine is equal to eleven और one plus one is equal to two. तो जिसका डेट ऑफ बर्थ में टू है, इलेवन है, ट्वेंटी नाइन है, उनका मूलांक नंबर दो है। तो मूलांक नंबर का दो वाले का जो गुरु है वो है चंद्रमा, वो कंट्रोल करता है। जुपिटर गुरु जो है बृहस्पति है। तो ऐसे लोग क्या होता है, बहुत ज़्यादा केयरिंग होते हैं, बहुत इमोशनल होते हैं, बहुत सॉफ्ट एंड काइंड हार्टेड होते हैं। सामने वाला का दुख यदि कोई बयां करे तो एकदम से उस पर कूद पड़ते हैं और उनका जी जान से उस दुख से उनको उभारने का कोशिश करते हैं और करते भी हैं।
मतलब वो सोचते कि ये जो बता रहे हैं सही में ही इसका इतना ही परेशानी है, इसको प्रॉब्लम है, वो उसको सहन नहीं कर पाते और उसको सॉल्व करने में अपना पूरा एड़ी चोटी का जोड़ लगा देते हैं। और उसको यही नहीं पता होता कि सामने वाला कितना चालाकी से उसको अपना ट्रैप में ले लिए हैं। तो ऐसे लोग बहुत जल्दी धोखे में पड़ जाते हैं, क्योंकि जो स्वार्थी है, जिनका अपना मतलब निकालना होता है, वो मतलब निकाल के जा चुके होते हैं और उनको बहुत सारा इनाम में क्या देके जाते हैं, Dhoka. जो वो, चूँकि ये जो दो नंबर वाले हैं वो बहुत सेंसिटिव होते हैं, संवेदनशील, इमोशनल, भावुक, तो उसको वो सहन नहीं कर पाते हैं। तो मेरा कहना है कि आप जो है लोगों को पहचानना सीखें कि हर सामने वाला ही जो है वो सच्चा नहीं है। मेरा इतना उम्र हुआ, आज भी मुझे वही वाला अनुभव हुआ। अगला मुझे एक सेकेंड भी नहीं लगा समझाने में, वो समझा दिया कि मेरे जहाँ स्वार्थ में कमी हुआ तो मैं तो सब भूल जाता हूँ या भूल जाती हूँ। जिसके लिए मैंने ये भरे दोपहरिया में, नौतपा में, जहाँ लोग घर के अंदर एसी कूलर के अंदर आते हैं, मैं इस एज में उनके साथ यहाँ वहाँ सब जगह गई कि उसका, मेरे जाने से उसका काम हो जाए, क्योंकि उतना बातचीत करना अनपढ़ है, जिससे बातचीत करते नहीं बन रहा, <clears throat> जिसके लिए उसका काम रुक जा रहा। मैं बड़े बड़े प्रशासनिक विभाग में गई, उसके लिए काम किया, उसका रिजल्ट उसको मिला नहीं मिला वही उसी को पता है, उसके बारे में मैं नहीं बताऊंगी। कहने के मतलब इतना ज़्यादा ज़्यादा कि कम नहीं पता कि मैं अभी भी कर रही हूँ, शायद आगे भी करूँगी। कोई भी आके मेरे को अपना दुख बताएंगे और मैं उसमें जो है अपने परेशानी को मैं नज़रअंदाज करके, ना मैं अपना समय का फिक्र करती हूँ, ना पैसे का, ना स्वास्थ्य का, मैं उसके साथ उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जुट जाती हूँ। तो यही मेरा नेचर है जो बहुत अच्छा नहीं है, जिससे बार बार मेरे को धोखा मिल रहा है। आज भी मिला, पहले तो मिला ही है, अपनों से बहुत ज़्यादा मिला, पराये को अपना बनाने गए उससे भी मिला और मिलते ही जा रहा है। मैं कभी नहीं सुधर सकती, मेरे को ये सौगात मेरा पूरा आखिरी सांस तक ही ऐसा मिलता ही रहेगा। अब इस उम्र में आके नेचर कहाँ बदल पाएंगे, पर क्या है, कभी कभी लगता है ना अपने आप को हर चीज़ से दूर रखो, अलग रखो। यदि किसी का प्रॉब्लम हो रहा है तो देखो, चुपचाप रहो, उसको उसका प्रॉब्लम सॉल्व करने दो। ये जानते हुए भी आपका थोड़ा सा भी इन्वॉल्वमेंट उसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, मत करो, उनको फेस करने दो। क्योंकि दुनिया जो है, समाज है, दुनिया है, बहुत विचित्र है, बहुत विचित्र। इसका आप नहीं समझ सकते हैं, इससे दुखी मिलता है। अच्छा है अपने में रहो, अपना अपने के काम से मतलब रखो, अपने काम में व्यस्त रहो। इसलिए कहते हैं ना कि जब रोड में किसी को आपत आ, मतलब विपत्ति में देखते हैं तो लोग वहाँ से क्या होता है, भाग जाते हैं, क्योंकि उसका नेचर उसको ऐसा करवाते हैं। मैं तो आज के बाद ये कहूँगी कि अच्छा करते हैं। जब आप किसी के समस्या को समाधान कर दो और उसके उसमें आपको क्या मिलता है, बहुत ऐसा जवाब मिलता है जो आप सोच नहीं सकते। तो यही कहना था कि ज़्यादा किसी के दुख दर्द को बांटने की कोशिश मत करिए, अपने में रहिए, आपके अपना जो खुशी है दुख है उसमें आप इन्वॉल्व रहिए। बाहर के लोग दूसरे के लोगों के दुख में मत कूदिए, मत संभालने जाइए। इसका रिजल्ट कभी भी पॉजिटिव नहीं मिलता। कोई नहीं नाम करता, कोई भी नहीं, सब स्वार्थी है और एक से एक स्वार्थी है। आप किसी को भी कम बेसी नहीं बोल सकते, सब अपने अपने में माहिर है। जहाँ उसके स्वार्थ में थोड़ा कमी, वो आपके पास इसीलिए जो यदि सोचे कि कोई आपके नज़दीक आ रहा है, आपको अच्छा बोल रहा है प्यार से, इसका मतलब वो कहीं ना कहीं उसका स्वार्थ आपसे जुड़ा हुआ है। और जब आप सोचते हैं कि ये मेरे को सही में चाहता है और वो स्वार्थ स्वार्थ का संबंध को आप क्या करते, मजबूत करते जाते हो, तो ऐसे हाल में आपको बहुत बड़ा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए कोई ज़रूरत नहीं किसी को help करने का, सहायता करने का, जिसका प्रॉब्लम उसको सॉल्व करने दीजिए। यही आप लोग को बताना था। जो अभी भी इस तरीके का भ्रम में है कि मैं उसका उपकार कर दूंगा या कर दूंगी तो उसको help हो जाएगा, इसमें मत रहिए। जिसका प्रॉब्लम उसको सॉल्व करने दीजिए। इससे कोई आपको नाम नहीं लेने वाला, आपका प्रशंसा नहीं करने वाला, उल्टे आपको दो बात यदि उनके स्वार्थ में कमी होगा तो सामने आके आपको दो बात सुना के जाएंगे फटाक से, थोड़ा से भी संकोच नहीं करेंगे। इसलिए आप लोग से गुजारिश है कि किसी के प्रॉब्लम में मत सॉल्व हो जाए, दूर से देखिए। हम तो कहेंगे मजा लीजिए, दूर से देखिए मजा लीजिए। यही मेरा आज का अनुभव आपको कह रहा है। कभी मैं नहीं कहती हूँ, आज मैं कह रही हूँ, दूर से देखिए, मजा लीजिए। Thank you.